हेलो साथियों, नमस्कार आप सभी को। आज की वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसमें 10 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताने जा रहा हूँ। उससे पहले जिनका भी आईआईटी का एग्जाम है वो पास करना चाहे हंड्रेड परसेंट तो हमारे पास ट्रेनिंग ज्वाइन कर सकते हैं। ऐप का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है, जाके डाउनलोड करके वहाँ पे ज्वाइन करें। आज की इस वीडियो में दस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताने वाला हूँ। उससे पहले मैं आपको बता दूँ हंड्रेड परसेंट आप मेरी ट्रेनिंग में पास होंगे। चलिए हम चलते हैं क्वेश्चन की तरफ। आपकी जो क्वेश्चन है उसमें है स्व परीक्षण प्रश्न। उससे पहले आपको ट्रेनिंग जो ज्वाइन करनी है सिर्फ दो सौ पंद्रह रुपये में ज्वाइन करनी है, आप जाके ज्वाइन कर सकते हैं। इसमें प्रश्न नंबर वन जो है, ये प्रश्न नंबर वन, प्रश्न नंबर वन में क्या है मैं आपको पढ़ के बताता हूँ और क्वेश्चन के आंसर के साथ आपको बताऊँगा, ठीक है। तो चलिए हम चलते हैं। जोखिम, ये क्या है? ये है जोखिम पुलिंग के जरिए किए जाने वाले जोखिम ट्रांसफ़र को डॉट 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 कहते हैं। अब क्या कहते हैं मैं आपको चारों ऑप्शन बताता हूँ और राइट ऑप्शन क्या है वो भी मैं आपको बताता हूँ। ये कहते हैं बचत, ठीक है, नंबर वन बचत, दूसरा है निवेश और तीसरा है बीमा, ठीक है, और चौथा है जोखिम घटना। तो इसका राइट आंसर क्या है वो राइट आंसर मैं आपको ऑफकोर्स बताता हूँ। तो चलिए राइट आंसर इसका जो है वो है थर्ड, यानी बीमा। क्या है? बीमा इसका राइट आंसर है। अभी चलिए हम चलते हैं दूसरे प्रश्न पे, प्रश्न नंबर टू पर। ये है प्रश्न नंबर टू। उससे पहले आप जाइए, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया, हमारे पास ट्रेनिंग ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर आपको जोखिम घटने के अवसरों को कम करने संबंधी उपायों को डॉट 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 कहते हैं। अब उसको क्या कहते हैं बताएंगे आपको। चलिए चार ऑप्शन है यहाँ पे, चारों हम पढ़ लेते हैं। चारों हम पढ़ लेते हैं। तो पहला ऑप्शन है इसमें जोखिम अपने पास रखना यानी रिटेंशन, ठीक है, रिटेंशन जिसको बोलते हैं। और दूसरा इसका है वो है हानि रोकथाम जिसको हम प्रिवेशन बोलते हैं, ठीक है। और तीसरा इसका, चलिए हम नीचे चलते हैं, उससे पहले नीचे लिंक दिया, जाकर ट्रेनिंग ज्वाइन कर सकते हैं। तो थर्ड है जोखिम ट्रांसफ़र, जोखिम ट्रांसफ़र, और फोर्थ है आपका जोखिम से बचाव। अब इसका राइट आंसर क्या है वो मैं आपको बता देता हूँ। चलिए इसका जो राइट आंसर है वो राइट आंसर इसका है हानि रोकथाम यानी कि प्रिवेशन। प्रिवेशन इसका राइट आंसर है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारी ट्रेनिंग ट्रस्टेड है, आप ज्वाइन कर सकते हैं। बार बार मैं बीच में ट्रेनिंग की बोल रहा हूँ, ऐप डाउनलोड करिए। थर्ड क्वेश्चन जो है वो है बीमाकर्ता यानी इंश्योर इंश्योरर इंश्योरर को जोखिम ट्रांसफ़र करने पर यह डॉट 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 संभव हो जाता है। अब क्या संभव हो जाता है मैं आपको पढ़ के बताता हूँ। तो पहला ऑप्शन इसमें है हमारे यानी कि हमारा अपनी संपत्तियों के प्रति लावाहर लापरवाह होना, और दूसरा है हानि की स्थिति में बीमा से धन प्राप्त करना। अच्छा, इसका तीसरा आंसर है हमारी क्या है, हमारी संपत्तियों में निहित संभावित जोखिम को अनदेखा करना। अच्छा, इसका चौथा है शांतिपूर्वक अपने कारोबार को और अधिक प्रभावी बनाने की योजना करना। ये चार हैं इसके ऑप्शन, इन चारों ऑप्शन में आंसर राइट कौन सा है चलिए मैं आपको बता देता हूँ। तो इसका जो राइट आंसर है, इसका जो राइट आंसर है वो चौथा, शांतिपूर्वक अपने कारोबार को अधिक प्रभावी बनाने की योजना करना, ये इसका राइट आंसर है। चलिए हम चलते हैं चौथे क्वेश्चन की तरफ। उससे पहले ट्रेनिंग ज्वाइन करनी है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में ऐप डाउनलोड करके वहाँ रजिस्टर करके ज्वाइन कर लीजिए, फुल कॉम्बो कोर्स। चौथा क्वेश्चन यहाँ पे है, चलिए हम पढ़ लेते हैं इसको। ये है आधुनिक बीमा कारोबार की शुरुआत डॉट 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 से हुई थी। अब किससे हुई थी? चलिए यहाँ पे चार ऑप्शन है, हम पढ़ लेते हैं। पहला है वाटमार, वाटमर, ठीक है, वाटमर। दूसरा है लाइट्स, दूसरा क्या है? दूसरा है ये लाइट्स, ठीक है। और चलिए तीसरा है रोड्स, और यहाँ पर चौथा जो है वो है मल्होत्रा समिति। तो चलिए इसका राइट आंसर क्या है वो मैं आपको बता ही देता हूँ। इसका जो राइट आंसर है वो राइट आंसर आपके सामने है दूसरा। कौन सा है दूसरा? लाइट्स। लाइट्स इसका राइट आंसर है। देखिए मेरे यहाँ पर ट्रेनिंग जो स्टूडेंट ज्वाइन करते हैं वो हंड्रेड परसेंट पास होते हैं। दो सौ पंद्रह रुपये में आप मेरे पास ट्रेनिंग ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए प्रश्न नंबर पाँच, प्रश्न नंबर पाँच में है बीमा के संदर्भ में जोखिम अपने पास रखना ऐसी परिस्थिति की ओर संकेत करता है जहां डॉट डॉट डॉट। देखिए अब क्या है इसका राइट आंसर, चलिए मैं थोड़ा जल्दी पढ़ दिया हूँ। इसका राइट आंसर क्या है मैं आपको बताता हूँ। पहले तो ये चार ऑप्शन पढ़ लेते हैं हम। पहला ऑप्शन है हानि या नुकसान की संभावना संभावना नहीं है, या फिर हानि उत्पन्न करने वाली घटना का कोई मूल नहीं है, या तीसरा ऑप्शन संपत्ति को बीमा की सुरक्षा प्राप्त है। छत्तीस चौथा ऑप्शन इसका है, चौथा ऑप्शन है इसका व्यक्ति स्वयं ही जोखिम एवं उसके प्रभाव को झेलने के निर्णय लेता है। तो ये चार ऑप्शन है, इसमें राइट ऑप्शन कौन सा है? चलिए आपके सामने इसका राइट आंसर मैं रख देता हूँ। तो इसका जो राइट आंसर है वो राइट आंसर है चौथा, व्यक्ति स्वयं ही जोखिम एवं उनके प्रभावों को झेलने की क्षमता रखता है, निर्णय ले लेता है। ये चौथा इसका राइट आंसर है। तो आप लोग हमारे पास ट्रेनिंग ज्वाइन कर सकते हैं, हंड्रेड परसेंट हमारे स्टूडेंट पास होके जाते हैं। ऐप को डाउनलोड करके बाद ज्वाइन करिए। प्रश्न नंबर छः, इसमें है निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है। तो कौन सा कथन सही है? चलिए हम बात करते हैं पहले की बीमा की स्थिति की सुरक्षा करता है, या दूसरा ऑप्शन है बीमा हानि की रोकथाम करता है, तीसरा ऑप्शन है बीमा हानि की संभावना को कम करता है, चौथा ऑप्शन इसका है संपत्ति की हानि होने पर बीमा भुगतान करता है। अब इसका राइट आंसर कौन सा है, कौन सा ऑप्शन राइट है? चलिए हम राइट आंसर की तरफ बढ़ते हैं। देखिए साथियों, आपको इंपॉर्टेंट है हमारे पास कोचिंग ज्वाइन करना, हमारे पास ट्रेनिंग ज्वाइन करने से पास हो सको। इसका जो राइट है वो है बीमा, क्या है इसका? चलिए राइट आंसर इसका है, राइट आंसर अभी मैं आपको कन्फ्यूजन में हूँ थोड़ा सा, चलिए मैं आपको देता हूँ राइट आंसर। उससे पहले देखिए हमारे पास जितने स्टूडेंट ज्वाइन हुए वो एक बार में पास हुए हैं। आप एक बार में हमारे पास ट्रेनिंग ज्वाइन करके वहाँ पे ट्रेनिंग वीडियोस आपको मिलेंगी, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मिलेंगे, टेस्ट सीरीज मिलेंगी, सब कुछ मिलेगा। चलिए इसका राइट आंसर है चौथा, वो है संपत्ति की हानि होने पर बीमा का भुगतान करता है, बीमा भुगतान करता है, ये है इसका आंसर। चलिए प्रश्न नंबर सात हम पढ़ लेते हैं। प्रश्न नंबर सात बहुत ही इंपॉर्टेंट है, मैथ का प्रश्न है। इसमें है चार सौ घरों, चार सौ घरों में से प्रत्येक का मूल्य रुपये बीस हज़ार, औसतन चार घरों में प्रति वर्ष आग लग जाती है, जिससे कुल रुपए अस्सी हज़ार की हानि होती है, इस हानि की क्षतिपूर्ति के लिए प्रत्येक घर के मालिक को वार्षिक रुपए कितना रुपए से कितना अंशदान करना होगा? तो इसका राइट आंसर क्या है आप बताइएगा। चलिए मैं आपको ऑप्शन बता देता हूँ। पहले नंबर पे इसका जो है वो है हंड्रेड रुपीज़, यानी सौ रुपये उसको करना पड़ेगा दान, या दूसरा है दो सौ रुपये मासिक, ठीक है, या फिर तीसरा जो ऑप्शन है, चलिए आगे चलते हैं, तब तक ट्रेनिंग के लिए लिंक दिया है, जाकर ज्वाइन कर लीजिए, अस्सी रुपये, और चौथा जो है वो चार सौ रुपये। अब इसमें राइट ऑप्शन क्या है, चलिए मैं आपको राइट ऑप्शन बता देता हूँ। तो इसका जो राइट ऑप्शन है साथियों, वो राइट ऑप्शन है यहाँ पर टू हंड्रेड। कौन सा है? टू हंड्रेड। आप इन क्वेश्चन को लिख भी सकते हैं साथियों, बहुत ही ज़रूरी क्वेश्चन हैं। तो चलिए अब हम चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की तरफ, वो है प्रश्न नंबर आठ, और ज़रूरी है आपको हमारे पास ट्रेनिंग ज्वाइन करना, वहाँ पे सीखना। तो चलिए प्रश्न नंबर आठ इसमें है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो कौन सा कथन सही है साथियों, ऑप्शन मैं आपको बताता हूँ। बीमा कुछ लोगों की क्या है, बीमा कुछ लोगों की हानि को बहुत लोगों द्वारा आपस में बांट लेता है, बांटने की विधि है, या फिर बीमा एक व्यक्ति के जोखिम किसी अन्य व्यक्ति के पास आंतरित करने की विधि है, या फिर तीसरा ऑप्शन इसका जो है वो तीसरा ऑप्शन है बीमा बहुत लोगों की हानि को कुछ लोगों द्वारा आपस में बांटने की विधि है, या फिर चौथा है इसका ऑप्शन वो है बीमा कुछ व्यक्तियों के लाभ को कई व्यक्तियों के अंतरित करने की विधि है, यानी कि कई व्यक्तियों को देने की विधि है। तो इसमें राइट आंसर, राइट आंसर कौन सा है, चलिए हम आपको राइट आंसर की तरफ ले चलते हैं और हम बताते हैं आपको राइट आंसर। राइट आंसर जो है वो है पहला, बीमा कुछ लोगों की हानि को बहुत लोगों द्वारा आपस में बांटने की विधि है, इसका ये राइट आंसर है। आप चलेंगे क्वेश्चन नंबर नौ पे, और क्वेश्चन नंबर नौ भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। चलिए क्वेश्चन नंबर नौ लास्ट, यानी कि लास्ट नहीं बट लिए एटलीस्ट सेकंड पे है। तो ये है बीमाकर्ता जोखिम स्वीकार से पूर्व संपत्ति के सर्वेक्षण एवं निरीक्षण की व्यवस्था क्यों करता है? तो ये है इसके नीचे चार ऑप्शन, मैं आपको ऑप्शन पढ़ के दिखाता हूँ। पहला ऑप्शन है मूल्यांकन के प्रयोजन हेतु जोखिम आकलन के लिए। अच्छा, दूसरा ऑप्शन है इसका यह जानने के लिए कि बीमित ने संपत्ति की खरीद कैसे की है, या तीसरा इसका ऑप्शन है वो है यह जानने के लिए, अच्छा चलिए तीसरे ऑप्शन पर चलते हैं। तीसरा ऑप्शन है इसका यह जानने के लिए कि क्या अन्य बीमाकर्ताओं ने भी संपत्ति का निरीक्षण किया है, ये इसका तीसरा ऑप्शन है। तो चलिए हम चलते हैं अब चौथे ऑप्शन की तरफ। चौथा ऑप्शन है यह जानने के लिए कि क्या पड़ोसी की संपत्ति को भी बीमित किया जा सकता है, तो पड़ोस की संपत्ति को। चलिए ये चार ऑप्शन है, इसमें राइट ऑप्शन कौन सा है चलिए मैं आपको बताता हूँ राइट ऑप्शन, और राइट ऑप्शन पे क्लिक करते हैं, ये है इसका राइट ऑप्शन नंबर ऑप्शन नंबर फर्स्ट, यानी कि मूल्यांकन के प्रयोजन हेतु जोखिम आकलन के लिए। ये इनके नौ क्वेश्चंस हो गए। दसवां क्वेश्चन मैं आपको प्रॉपर तरीके से नहीं पढ़ा पाऊंगा क्योंकि समय आउट हो जाएगा वीडियो का, इसलिए मैं आपसे यही कहूँगा लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया, हमारे एप्लीकेशन पे जाइए, उसको डाउनलोड कीजिए, उस पर रजिस्टर कीजिए, फुल ट्रेनिंग कोर्स यानी फुल कॉम्बो कोर्स 2021 का ज्वाइन कीजिए, जहाँ पे आपको टेस्ट सीरीज, जहाँ पे आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जहाँ पे आपको वीडियोज़ मिलेंगी ट्रेनिंग की, और हंड्रेड परसेंट आप अपना एग्जाम पास कर पाएंगे। जाकर डाउनलोड कीजिए ऐप और वहाँ पर ज्वाइन कीजिए। कोई प्रॉब्लम हो तो लिंक नंबर और नंबर भी आपको व्हाट्सअप दिया, व्हाट्सअप भी कर सकते हैं।